नमस्कार विद्यार्थियों, आज हम हिंदी के एक चित्रपाठ की चर्चा करने जा रहे हैं, जिसका नाम है चींटी और गोरैया। अच्छा देखिए चित्र में क्या हो रहा है कौन कौन है? तो एक चींटी है और एक गोरैया है। चींटी रो रही है। हम्म, तभी गोरैया ने पूछा, चींटी रानी तुम क्यों रो रही हो? तो चींटी ने कहा, मैं अपने परिवार से बिछुड़ गई हूँ। तब गोरैया कहती है, ठीक है, आओ मेरे पंख पर बैठ जाओ, मैं तुम्हें तुम्हारी माँ के पास ले चलती हूँ। ऐसा कहते ही चींटी गोरैया के पंखों पर चढ़ गई और कहती, अरे वाह, कितना मज़ा आ रहा है। और थोड़ी ही देर बाद गोरैया ने चींटी को उसकी माँ के पास, उसके घर वालों के पास पहुँचा दिया। इस तरह गोरैया ने चींटी की मदद की। तो ये चित्रकथा से हमें क्या शिक्षा मिलती है बच्चों? कि हमें भी एक दूसरे की सहायता करनी चाहिए। अगर कोई मुसीबत में है तो उसकी मदद करनी चाहिए। अब आगे देखते हैं। मात्रा दोहराएँ। अ, अनार, आ, आम, दी, ई, दिन, ई, हाथी, उ, कछुआ, ऊ, कबूतर, रु, ऋषि, ए, सेब, ऐ, थैला, ओ, मोर, औ, पौधा, अ, अम, अंगूर, अम, चाँद, अह, नमः। तो ये हुई सब मात्राएँ। अ, अ की कोई मात्रा नहीं होती और हमने बाकी सब मात्राएँ दोहराई। और आपका आज का होमवर्क है कि आपको चींटी और गोरैया की कहानी एक बार अपनी हिंदी की नोटबुक में लिखनी है और ये मात्राएँ भी लिखनी है। ये आपका गृह कार्य है। बस आज के लिए इतना ही। अगले लेक्चर में फिर मिलेंगे नए पाठ के साथ। धन्यवाद।